नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Electrical Engg in Hindi में। आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे thermal power plant. Thermal power plant क्या करता है, Thermal power plant में बॉयलर का क्या वर्क होता है, टरबाइन का क्या वर्क होता है और अल्टरनेटर का। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके अलावा मैं Unacademy पर भी पढ़ाता हूँ, वहाँ पर भी मैंने Electrical engineering की बहुत सारी वीडियोस अपलोड की हुई हैं। तो अगर आपको सभी वीडियोस देखनी है तो उसके लिए आपको Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड करके अर्पित शुक्ला सर्च करके आप वहां मुझे फॉलो कर लीजिए और हमारे द्वारा बनाए गए course को Enroll कर लीजिए। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसके लिए आपको एक भी पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैंने एक लिंक दिया हुआ है, वहाँ से भी जाकर आप course को देख सकते हैं और मुझे फॉलो कर सकते हैं। Thermal power plant का है ये ब्लॉक डायग्राम, इसको लेआउट भी बोल सकते हैं। तो इसमें आप देखिए क्या होते हैं, Thermal power plant में जो मेन पार्ट होते हैं वो होता है बॉयलर, टरबाइन और अल्टरनेटर। ठीक है, बॉयलर में क्या करते हैं और टरबाइन में क्या होता है और अल्टरनेटर, इसको समझते हैं। तो देखिए सबसे पहले आप देखिए बॉयलर। बॉयलर में क्या करते हैं हम, बॉयलर में वाटर यानी पानी को गर्म करते हैं। पानी को गर्म करने के लिए हमको क्या चाहिए, पानी को गर्म करने के लिए कुछ हमको ईंधन चाहिए। ईंधन के रूप में क्या यूज करते हैं, कोयला यूज करते हैं। तो कोयला हमारा कहाँ से आएगा, हमारा कोयला जो है कहीं ट्रेन वगैरह या बस वगैरह ट्रक से आएगा। वो कहाँ आएगा, कोल्ड स्टोरेज में आएगा। वहाँ से कोल्ड स्टोरेज से जो है कोयला हमारा कोल हैंडलिंग प्लांट तक आएगा। ठीक है, कोल हैंडलिंग प्लांट से वो हमारा बॉयलर में आएगा। ठीक है, बॉयलर में हम करेंगे क्या, हम पानी को गर्म करेंगे। ठीक है, पानी को जब हम गर्म करेंगे तो उससे बनेगा भाप यानी स्टीम बनेगा। और ये जो स्टीम का टेम्परेचर होता है वो होता है डेढ़ सौ से लेके दो सौ डिग्री सेंटीग्रेड। अब इस स्टीम को हम डायरेक्ट जो है टरबाइन की ब्लेड पर नहीं, ठीक है, टरबाइन की ब्लेड पर डायरेक्ट इंजेक्ट नहीं कर सकते हैं। क्यों नहीं इंजेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि उसमें जो है वाटर पार्टिकल्स मौजूद होते हैं जो कि टरबाइन को ब्लेड को तोड़ सकते हैं। ठीक है, तो इसको हमको क्या करना होता है और इस स्टीम का टेम्परेचर जो है बढ़ाना होता है। तो इसके लिए हम यूज करते हैं सुपर हीटर। सुपर हीटर की सहायता से जो ये स्टीम है वो सुपर हीटेड स्टीम में कन्वर्ट हो जाती है। और सुपर हीटेड स्टीम का जो टेम्परेचर होता है लगभग होता है साढ़े तीन सौ डिग्री सेंटीग्रेड। अब ये जो सुपर हीटेड स्टीम है उसकी, उसको जो है टरबाइन के ब्लेड पर इंजेक्ट कराया जाता है और टरबाइन का ब्लेड जो है रोटेट होता है। ठीक है, और इस टरबाइन के ब्लेड से जो है अल्टरनेटर का शाफ्ट कनेक्ट होता है। और अल्टरनेटर क्या करता है, अल्टरनेटर एक तरह का जनरेटर है। कौन सा जनरेटर, सिंक्रोनस जनरेटर है। तो अल्टरनेटर जो है मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। यानी हमने क्या किया, हमने हमने हीट एनर्जी, किसकी हीट एनर्जी, वाटर की हीट एनर्जी को हम जो है हम बिजली में पैदा कर दिए, यानी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर दिए। अब देखिए नीचे देखिए टरबाइन के नीचे, अब जो टरबाइन से जो हम भाप जो टकराई थी, ठीक है, उसमें सभी जो कुछ भाप जो है बची हुई है उसकी एनर्जी को हम वेस्ट तो जाने नहीं देंगे। अब हमको पूरा जो है प्लांट है उसकी एफिशिएंसी को इम्प्रूव करना है, ठीक है। एफिशिएंसी को इम्प्रूव कैसे करेंगे, अब ये अन्य जो पार्ट्स हैं boiler, super heater, turbine, alternator, इसके अलावा जितने भी और पार्ट हैं वो क्या किस लिए लगाए गए हैं, ये Thermal power plant की एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए। अब देखिए कंडेंसर, कंडेंसर क्या करता है, स्टीम को जो है फीड वाटर में कन्वर्ट करेंगे। कंडेंसर में क्या करेंगे, स्टीम को कंडेंस करेंगे यानी वाटर में कन्वर्ट करेंगे। अब ये जो वाटर है इसके लिए वाटर को कूलिंग वाटर भी हो सकता है, ठीक है, कूलिंग वाटर, कूलिंग वाटर का उपयोग भी कर सकते हैं और इसके अलावा हम रिवर या कैनाल का भी उपयोग कर सकते हैं। अब देखिए ये कंडेंसर है, कंडेंसर से जो अब यहाँ से हम वाटर को भेजेंगे LP heater, low pressure heater में, और यहाँ से जो है ये बॉयलर फीड पंप की सहायता से एचपी हीटर में जाएगा और ये फाइनली जो है इकोनोमाइज़र में जाएगा और इकोनोमाइज़र की सहायता से जो है हम वाटर को गर्म करेंगे, फीड वाटर को, और वो बॉयलर में भेजेंगे। क्योंकि बॉयलर में भेजेंगे जो वाटर, अगर उसको हम पहले से ही थोड़ा सा गर्म कर दें तो हमारा जो कंबशन होगा यानी बॉयलर में दहन होगा वो हमारा एफिशिएंट होगा। अब देखिए जो बची हुई जो फ्लू गैसेस हैं वो हमारा एक कुछ जो है सुपर ही, सुपर हीटर में फ्लू बॉयलर से निकलने के बाद जो है फ्लू गैसेस सुपर हीटर में जाती हैं और सुपर हीटर में जो बची हुई हैं फ्लू गैसेस वो इकोनोमाइज़र में जाती हैं और इकोनोमाइज़र में बची हुई जो फ्लू गैसेस हैं वो एयर प्री हीटर में जाती हैं। जो एटमॉस्फेयर से एयर आता है जो हम बॉयलर में भेजते हैं, किसी भी चीज़ को जलाने के लिए, गर्म करने के लिए एयर की आवश्यकता होती है। अगर हम एयर को पहले से ही थोड़ा गर्म कर दें फ्लू गैसेस की सहायता से तो भी जो हमारा जो है कंबशन होगा, दहन होगा, वो एफिशिएंट होगा और जो बाकी फ्लू गैसेस बची हैं वो चिमनी की सहायता से बाहर चली जाती हैं, ठीक है। तो कुल मिला के एफिशिएंट, ठीक है, कंबशन के लिए हम क्या यूज कर रहे हैं, पहले से ही पानी को गर्म कर दे रहे हैं, पहले से ही एयर को गर्म कर दे रहे हैं। अब ये पूरा प्रोसेस होने के बाद जो है कंबशन होने के बाद हमारा राख बचेगी और राख को जो है ऐश हैंडलिंग प्लांट की सहायता से ऐश स्टोरेज में भेज दिया जाता है और यही पूरा जो है Thermal power plant का वर्किंग है, ठीक है। Thermal power plant तीन साइकिल्स के सिंक्रोनाइजेशन के आधार पर कार्य करते हैं, ठीक है। Thermal power plant तीन साइकिल्स के सिंक्रोनाइजेशन पर कार्य करते हैं। कौन कौन से? Coal and ash cycle, water cycle और एयर साइकिल, ये तीन साइकिल इन्वॉल्व होते हैं। देखिए Thermal power plant का मेन वर्किंग जो है बॉयलर, टरबाइन और अल्टरनेटर पर निर्भर होता है। ठीक है, कितना बहुत अच्छे से अच्छा बॉयलर हो, टरबाइन हो और अल्टरनेटर, यही जो है Thermal power plant का मेन जो है वर्किंग इसी पर डिपेंड होता है। बाकी जो सभी अन्य पार्ट्स हैं जैसे एयर प्री हीटर हुआ, इकोनोमाइज़र हुआ, ठीक है, और सुपर हीटर हुआ, कंडेंसर हुआ, ये सब क्या है, Thermal power plant की एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए यूज करते हैं। एक आइडियल Thermal power plant की एफिशिएंसी जो है वो चालीस परसेंट होती है, लेकिन जो है प्रैक्टिकल कंडीशन में ऐसा नहीं होता है। प्रैक्टिकल कंडीशन में आप पाएंगे कि जो Thermal power plant की एफिशिएंसी है वो लगभग पच्चीस परसेंट जो है मैक्सिमम एफिशिएंसी ही दे पाते हैं। अगर बात करें efficiency of thermal power plant तो ये होता है total electrical energy produced divided by total heat energy of boiler into hundred. Thermal power plant का मेजर जो लॉस है वो क्या है, हीट एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते समय होता है। टरबाइन में ये कहाँ होता है, टरबाइन में। ठीक है, Thermal power plant का मेजर लॉस हीट एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते समय होता है, इसलिए उसकी एफिशिएंसी बढ़ाने के लिए इस एरिया पर फोकस किया जाता है और अन्य सेक्शन बनाए जाते हैं। अब बात करें Thermal power plant में इनपुट यानी मेनली जो है कोयला प्रयोग होता है, जो तीन प्रकार का होता है, हम जानते हैं, एंथ्रासाइट कोयला, बिटुमिनस कोयला और लिग्नाइट कोयला। एंथ्रेसाइट कोयला जिस भी कोयले में कार्बन का परसेंटेज सबसे ज़्यादा होता है वो कोयला जो है सबसे अच्छा होता है। तो एंथ्रेसाइट कोयले में कार्बन का परसेंटेज सबसे ज़्यादा होता है, उसके बाद जो है बिटुमिनस में होता है और सबसे कम जो है लिग्नाइट कोल में होता है। अब Thermal power plant में प्रैक्टिकल इनपुट जो है वो क्या होता है, वो होता है बिटुमिनस कोल और वाइट कोल का मिक्सचर यूज करते हैं। ठीक है, बिटुमिनस कोल और वाइट कोल का मिक्सचर यूज करते हैं। वाइट कोल क्या होता है, एग्रीकल्चर वेस्ट, पेपर और कोल वेस्ट एक्सेट्रा को मिलाकर जो है ये मैनुअली तैयार किया जाता है। एग्रीकल्चर वेस्ट जो होता है और पेपर इंडस्ट्री का वेस्ट होता है, वुड इंडस्ट्री का वेस्ट होता है, ये सब क्या है, इसको मिलाकर, ठीक ना, एक कोल तैयार किया जाता है जिसको बोलते हैं वाइट कोल। और bituminous coal plus white coal का मिक्सचर ही जो है इंडिया में Thermal power plant के लिए यूज होता है इनपुट के रूप में। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपका कोई सवाल और सुझाव हो तो नीचे कमेंट कीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।